बीते तीन चार दिनों में बिहार में बहुत बड़ा उलटफेर हो गया और अपना ही रिकॉर्ड तोड़ते हुए नीतीश कुमार नौवीं बार मुख्यमंत्री बन बैठे। मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे करके दूसरे के साथ नया गठबंधन करने का नीतीश कुमार रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं। अब ऐसे में तमाम लोग सोशल मीडिया पर इस बात पर भी चर्चा कर रहे हैं कि बिहार में चाहे जिस पार्टी के चाहे जितने नंबर आए, लेकिन सरकार में शामिल होने का और राज करने का मौका सभी को मिलता है, क्योंकि पहले तो एनडीए गठबंधन में रहते हुए नीतीश कुमार खुद सरकार चला रहे थे, वहीं दूसरी तरफ विपक्ष को एक बार फिर से साथ ला करके यहाँ यानी महागठबंधन के साथ जा करके उन्होंने उन्हें भी सरकार चलाने का मौका दे दिया। लेकिन रविवार को सब कुछ फिर से बदल गया और नीतीश कुमार एनडीए के साथ जाकर के राज्यपाल को न सिर्फ इस्तीफा सौंपकर राज्यपाल को सुबह इस्तीफा दिया और शाम को फिर से उन्हीं राज्यपाल के हाथों शपथ ग्रहण कर लिया, यानी महागठबंधन को अब तोड़ दिया गया। नीतीश कुमार ने इसके बाद कहा कि गठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा था, इंडिया गठबंधन में हम लोग काम कर रहे थे, सभी को साथ ला रहे थे, बाकी लोग काम नहीं कर रहे थे, गठबंधन की स्थिति ठीक नहीं थी, इसीलिए उन्होंने ये गठबंधन तोड़ दिया। तो ऐसे में अब सवाल है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले ऐसा क्या हुआ जो नीतीश कुमार एनडीए में वापस चले गए, महागठबंधन तोड़ दिया, इंडिया गठबंधन से भी अपना पीछा छुड़ा लिया। दरअसल बिहार की राजनीति और खासकर नीतीश कुमार को करीब से समझने वाले इसकी कई वजह गिनाते हैं। सबसे बड़ी वजह कांग्रेस और जदयू और इंडिया गठबंधन से मनमुटाव को बताया जा रहा है। नीतीश कुमार ऐसे नेता हैं जिन्होंने विपक्षी गठबंधन को एकजुट करने में अहम भूमिका निभाई, नेतृत्व किया और उन्हीं के चलते इंडिया गठबंधन आकार ले सका। हालांकि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी और टीएमसी जैसे दलों के चलते इस गठबंधन में उन्हें अहम पद नहीं मिल पा रहा था, क्योंकि बार-बार खटास हो जा रही थी। कुछ कुछ ऐसे बयान और ऐसे नेता समर्थन और प्रस्ताव ले आ रहे थे जिससे नीतीश कुमार असहज थे। नाराज नीतीश कुमार अब अलग हो गए हैं और इसी के साथ ही इंडिया गठबंधन का जो अस्तित्व है वो भी खतरे में पड़ गया है। लेकिन माना यह जा रहा है कि महागठबंधन से वो क्यों अलग हुए, बिहार में ऐसा क्या हो रहा था सरकार में जो वो असहज थे। ऐसे में माना जा रहा है कि महागठबंधन के साथ बीते सत्रह महीने के नेतृत्व में तेजस्वी यादव जो कि डिप्टी सीएम थे वो आगे निकल रहे थे। दरअसल आरजेडी के कोटे से मंत्री ऐसे काम कर रहे थे, ऐसी ऐसी बातें और ऐसे ऐसे बयान दे रहे थे जिससे उनका ग्राफ ऊपर जा रहा था और जदयू का नीचे। दरअसल आरजेडी कोटे के मंत्रियों के ऊपर हालांकि नीतीश कुमार ने ऐसे आरोप लगाया है जिसके बाद बवाल हो गया है। उन्होंने कहा है कि ये लोग काम नहीं कर रहे थे और ना ही करने दे रहे थे, जिसको लेकर कोई बवाल बखेड़ा हो और नीतीश कुमार इससे पहले असहज हों, इसीलिए उन्होंने इस गठबंधन से पीछा छुड़ा लिया। महागठबंधन के शासनकाल में दरअसल नीतीश कुमार ने दो लाख से ज़्यादा नौकरियां दी, जिसका पूरा क्रेडिट तेजस्वी यादव को गया, क्योंकि आरजेडी ने नौकरी देने का वादा किया था, जिसमें तेजस्वी की छवि चमक रही थी और नीतीश कुमार पीछे हो रहे थे। अब ऐसे में आरजेडी के साथ 16 महीने की सरकार चला चुके नीतीश कुमार गठबंधन तोड़ने के लिए कानून व्यवस्था को और या फिर जंगल राज जैसे शब्दावली का प्रयोग नहीं कर सकते थे, क्योंकि उसका डिपार्टमेंट भी उन्हीं के ऊपर था और वो खुद चेहरे थे। गृह मंत्रालय और शासन उन्हीं के अधीन था। ऐसे में वो ठीकरा आरजेडी के ऊपर नहीं फोड़ सकते थे, इसीलिए उन्होंने काम न करने की बात कह दी। हालांकि आरजेडी को इसका सीधा फायदा होता दिख रहा है, क्योंकि इन युवाओं को बड़ी संख्या में नौकरी मिली और जिस तरह से शिक्षकों की नियुक्ति हो या फिर परमानेंट करने की बात हो, इसको लेकर के आरजेडी को एज मिल रहा था, इसीलिए नीतीश कुमार थोड़ा सा असहज महसूस कर रहे थे। हालांकि इस गठबंधन तोड़ने के बाद तेजस्वी यादव ने भी यही बात दोहराई। उन्होंने कहा कि आखिर मुख्यमंत्री ने उनका साथ क्यों छोड़ दिया। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री आखिर किस बात से डरे थे। तेजस्वी ने यह भी बताया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को डर लगने लगा था कि एक नौजवान ने कैसे सत्रह महीने में उतना काम कर दिया जो कि उनकी सत्रह साल की सरकार नहीं कर पाई। तेजस्वी ने यह भी कहा कि नीतीश कुमार ने जो हमें मंत्रालय दिया था, वो चाहे शिक्षा हो, खेल हो, हम लोगों ने दम लगाकर काम किया, लोगों के बीच चर्चा होने लगी। इसी बात को नीतीश कुमार पचा नहीं पा रहे थे और वो मुख्यमंत्री होकर सत्रह साल में बीजेपी के साथ रहकर डबल इंजन में भी नहीं कर पाए, तो ये नौजवान जो कर बैठा सत्रह महीने में, इसीलिए वो घबराए हुए थे। नीतीश के आरजेडी से मनमुटाव के पीछे लालू की बेटी रोहिणी आचार्य का भी नाम सामने आ रहा है। दरअसल एक और ये भी कहा जा रहा है कि लालू यादव अपने बेटे तेजस्वी यादव को सीएम बनाने की तेजी दिखा रहे थे, इसीलिए लगातार नीतीश कुमार पर संयोजक इंडिया गठबंधन का बनने का दबाव बना रहे थे। वहीं दूसरी तरफ रोहिणी आचार्य ने सोशल मीडिया पर जिस तरह की पोस्ट लिखी, जिसमें उन्होंने नीतीश कुमार के वंशवादी राजनीति के एक बयान को आधार बनाते हुए तीखी टिप्पणी की थी, तो ऐसे में जदयू के सामने गठबंधन तोड़ने के अलावा कोई चारा भी नहीं बचा था। बाद में जब कुछ जदयू नेताओं ने इसका विरोध किया तो रोहिणी आचार्य ने हालांकि अपनी पोस्ट डिलीट कर दी थी। वहीं दूसरी तरफ कहा यह भी जा रहा है कि जदयू के कम से कम सात सांसद 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी के संपर्क में आ गए थे। ये भी बड़ा एक सवाल था, इसीलिए सांसदों का दबाव था कि वो एक बार फिर से एनडीए के साथ जाएं, क्योंकि जदयू के साथ जाने की वजह से उन्हें हार मिल सकती है। दरअसल इन सांसदों ने 2019 के चुनाव में एनडीए गठबंधन के समीकरण के चलते ही चुनाव जीता था और फिलहाल राजद, कांग्रेस और लेफ्ट समीकरण वाले मौजूदा गठबंधन में चुनाव जीतने की इनकी संभावना कम भी थी। इनका निजी सर्वे ऐसा ही कुछ कह रहा था, इसीलिए इन्हें मोदी के चेहरे की जरूरत थी और नीतीश कुमार को आखिरकार उनके सामने झुकना पड़ा। ये नेता बीजेपी से गठबंधन चाहते थे क्योंकि पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राजीव रंजन इसके खिलाफ थे। नीतीश कुमार ने इसे भांप लिया था और ये भी कहा था कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो हो सकता है पार्टी दो फाड़ हो जाए। अगर इसमें कोई एक्शन नहीं लिया तो दो धड़ों में पार्टी बढ़ सकती है और बंटाधार हो सकता है। इसीलिए पिछले महीने ही उन्होंने राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह को अध्यक्ष पद से हटाया, खुद अध्यक्ष बने और नीतीश को ललन सिंह की तेजस्वी और लालू की नज़दीकी भी रास नहीं आ रही थी, इसीलिए पूरे गठबंधन को तोड़ने की एक अहम वजह बनी। लेकिन अब देखना होगा इस गठबंधन के तोड़ने और जोड़ने के परिणाम 2024 के लोकसभा चुनाव में कैसा परिणाम आता है और आने वाले अगले साल यानी 2025 के बिहार चुनाव में इसका क्या असर रहता है, इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ। नमस्कार।